दोस्तों, आप सबका स्वागत है हमारे YouTube channel the honest में। तो आज हम अपनी इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं उत्तर प्रदेश स्टेट की पॉपुलेशन के बारे में। हम इस वीडियो में जानेंगे कि उत्तर प्रदेश का जो भी Population Census 1901 से लेकर 2011 में हुए, उनमें उत्तर प्रदेश की कितनी पॉपुलेशन थी और कितनी परसेंट ग्रोथ रेट रही। तो चलिए हम इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं 1901 के Population Census को। तो 1901 के Population Census के अकॉर्डिंग उत्तर प्रदेश की टोटल पॉपुलेशन थी 4.66 करोड़। और सेकंड Population Census 1911 देखते हैं तो 1911 में उत्तर प्रदेश की पॉपुलेशन थी 4.60 करोड़ और जिसमें ग्रोथ रेट रही थी minus one point three six percent, यानी कि उत्तर प्रदेश की पॉपुलेशन 1901 से लेकर 1911 के बीच में 1.36 घटी थी। तो उसके बाद 1921 के Population Census में उत्तर प्रदेश की टोटल पॉपुलेशन रही थी 4.45 करोड़, जिसमें ग्रोथ रेट रहा था माइनस थ्री पॉइंट वन सिक्स परसेंट। तो अब हम बात करते हैं 1931 Population Census की। तो इसमें उत्तर प्रदेश की पॉपुलेशन थी 4.74 करोड़ और इसमें उत्तर प्रदेश का ग्रोथ रेट रहा था 6.56 परसेंट, यानी कि 1921 से लेकर 1931 के बीच में उत्तर प्रदेश की पॉपुलेशन 6.56 परसेंट के ग्रोथ रेट के हिसाब से बढ़ी थी। तो नेक्स्ट Population Census हुआ था 1941 में। तो इसमें उत्तर प्रदेश की पॉपुलेशन रही थी 5.39 करोड़, जिसमें पॉपुलेशन ग्रोथ रेट रहा था 13.57 परसेंट। और नेक्स्ट Population Census 1951 का हुआ, जिसमें उत्तर प्रदेश की टोटल पॉपुलेशन थी 6.02 करोड़ और जिसमें ग्रोथ रेट रहा था 11.78 परसेंट। तो उसके बाद है 1961 का Population Census, इसमें उत्तर प्रदेश की टोटल पॉपुलेशन थी 7.01 करोड़, तो जिसमें ग्रोथ रेट रहा था 16.38 परसेंट। तो नेक्स्ट Population Census 1971 का था, तो इसमें उत्तर प्रदेश की टोटल पॉपुलेशन रही थी 8.38 करोड़, तो जिसमें ग्रोथ रेट रहा था 19.54 परसेंट, यानी कि 1961 से लेकर 1971 के बीच में उत्तर प्रदेश की पॉपुलेशन 19.54 ग्रोथ रेट के हिसाब से बढ़ी थी। तो नेक्स्ट Population Census हुआ 1981 में, जिसमें उत्तर प्रदेश की टोटल पॉपुलेशन थी 10.5 करोड़ के आसपास, जिसमें ग्रोथ रेट था 25.39 परसेंट। तो नेक्स्ट Population Census 1991 का था, जिसमें उत्तर प्रदेश की पॉपुलेशन थी लगभग 13.2 करोड़, तो जिसमें ग्रोथ रेट रहा था 25.61 परसेंट का। तो उसके बाद है 2001 का Population Census, जिसमें उत्तर प्रदेश की टोटल पॉपुलेशन थी 16.6 करोड़, तो जिसमें ग्रोथ रेट था 25.85%। तो उसके बाद Population Census हुआ 2011 में, तो जिसमें उत्तर प्रदेश की पॉपुलेशन थी 19.98 करोड़ की, तो इसमें उत्तर प्रदेश का ग्रोथ रेट था 20.23% का। तो दोस्तों ये थी उत्तर प्रदेश की Population Census के बारे में पूरी जानकारी कि हमने जाना इस वीडियो में कि 1901 से लेकर 2011 तक उत्तर प्रदेश की क्या पॉपुलेशन रही और कितना परसेंट ग्रोथ रेट रहा। तो मैं उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। अगर आपको ये वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव लगी है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दें और आप हमें कमेंट करके ये बताएं कि 2021 का जो Population Census होगा, अभी तो हुआ नहीं है, लेकिन अब जब भी कभी जो पॉपुलेशन नेक्स्ट Population Census होगा तो इस Population Census में उत्तर प्रदेश की क्या पॉपुलेशन रहने वाली है। तो इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।